आप दोस्तो बेश्ट रसोई संगीता के चैनल में आप सबी का स्वागत है आप कैसे हैं दोस्तो हम आज़ा करते हैं आप अच्छे होंगे आप दोस्तो बनाएंगे लोगी के रइस्पी आपको बना के दिखायेंगे प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और हमारा हमने एक कप बेशन लिया है काट लिया है आप इसको कद्दू कस भी कर सकते हैं एक कप हम लो के लिए रहे हैं एक कप ये बेशन है इसमें थोड़ा सा हल्दी मिलाएंगे हल्दी पावडर को इसको अच्छी तरह से मिला लेना है थोड़ा इसमें नमक मिलाएंगे नमक अवा हल्दी को अच्छी तरह से मिला लेना है अब इसमें थोड़ा सा पानी मिला दे रहे हैं इसी तरह हमें इसको गूत लेना है ज्यादा पानी नहीं मिलाना है जिस तरह पकवरी का बनता है वो उसी तरह हमें इस बेशन को भी बनाना है हमने चूले को जला दिया है कराही को रख दिया है अब इसमें तेल डालेंगे तेल अच्छी सी गरम हो चुका है अब इस कोप्ती को डालने के तेल में तलने के लिए प्यूडश स्क्राव चादा पकवरी हमारी हो चुकी है मैं भूख ये कोफटा अब हो गया है अब इसको पलक लेना है इसी तरा आपचे से पलक लेना है इसको पकवरी इसी तरा पलक लिया है दोस्तों आज-पास की लोगों को आवाज आ जाता है इसमें वीडियो बनाते समय इसके लिए छमा करना दोस्तों हमको किसी को मना भी नहीं कफिकती इसके लिए छमा करना दोस्तों कोक्ता हमारा बन चुका है इसको हम निकाल ले रहे हैं अब दूसरा हम डाल दे रहे हैं तलने के लिए इसी तरह हमें अच्छी तरह से तन लेना है इसको तरके के लिए हमने प्याज लिया है प्याज को इसी तरह काट लेना है अच्छी मेर्च लिया है यहारा मेर्च था यह रखने से दो तीन दिन रखने से लाल हो गया है इसी तरह मेर्च को काट लेना है कोप्ते को हमने तर लिया है इसी बचा हुआ था अब उसी में हम तर्षा लगाएंगे तड़की को वरावन तक होने तक भूर लेना है तेज पत्ते को डाल भी दे रहे हैं तेज पत्ता बड़ा थामने तोब दिया उसी तरह हमें इसको चला लेना है नहीं बीच में कहीं कच्चा होगा कहीं पका होगा कहीं जल भी सकता है हमने दो चम्माच लाल मेर्थी लिया है और दो चम्माच धन्यों पावडर है दो चम्माच हली पावडर है और दो चम्माच गरम मसाला है अब इसको हम मिला दे रहे हैं मसाले को पानी में ऐसे इसको घोर लेना है हम इसे मसाला डालेंगे तेल में तो मसाला जल जाएगी इसलिए हमने थोड़ा सा पानी निला दिया तड़के हमारे कुछ भूनों के हैं अब इसमें मसाला डाल दे रहे हैं अब इसको एक मिला तक पकाएंगे अत्मी तरह की आज बाहर बारिस हो रहा है आज हम यहां खपर में खाना बना रहे हैं खपर के घर में आप देख सकते हैं कोक्ति को हम दाल दे रहे हैं मसाले में मसाला हमारा अच्छी तरह से पक शुका था इसमें तीन चम चम नमक डाल दे रहे हैं आराम से इसको चलाना है नहीं तो फोट जाएगा अब इसमें थोड़ा ही पानी जालना है ज्यादा पानी नहीं डालना है अच्छी में तक्षी को हम पकाएंगे आप देख सकते हैं कोपता हमारा हो चुका है दोस्तों आज बार इसके वज़ा से हमने यहां चप्पर में ही चप्पर के ही घर में खाना बनाया है कोपता और वहां पानी भर गया है हो साफ हो सकता है साफ हमारा वीडियो ना आये इसके लिए चमा करना हम हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धनबाद दोस्तों